शादी के बाद पती के साथ पहली बार मीडिया के सामने आई देवोलीना मांग में सिंदूर गले में मंगल सूतर पहने खूब जची आक्ट्रेस बाहों में बाहें डाले पती के साथ देवोलीना ने दिये पैपराजी को रोमैंटिक पोस टीवी की मशूर आक्ट्रिस दिवोलीना भटाचार जी ने बीते कुछ दिनों पहले जिम ट्रेनर शेहनवास शेक के साथ शादी रचाई है उनकी कुपचप शादी ने फैंस से लेकर सिलिप्स तक को हैरान करके रख दिया था वहीं शादी के बाद हाल ही में आक्ट्रिस पती संग पहली बार मीडिया के सामने नजर आई जिसकी तस्वीरे इस वक्ट सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रही है दरसल देवलीना भटाचार जी पती शहनवास शेख के साथ गोल्ड कोस्ट अवार्ड लेने पहुंची थी जिस कायोजन मुंबाई में हुआ था इस दोरान देवलीना ने पिंक कलर का सिंपल सूट पहना था इसके साथ ही वो मांग में सिंदूर और गले में मंगल सूतर पहने नजर आई इस लुक में देवलीना किसी नई नवीली दुलहन से कम नहीं लग रही थी वहीं अपने इस लुक को देवलीना ने खुलें बालों और लाइट मेकप के साथ कम्प्लीट किया था इस दोरान देवलीना के चेहरे पर शादी के बाद का गलो भी साफ दिख रहा था वहीं बात करें उनके पती की तो शानवास शेख इस दोरान लाइट ब्लू कलर का सूट पहने नजर आए दोनों पती पतनी ने दोरान मीडिया के सामने हाथों में हाथ डाले, जम कर पोस भी दिये किसी तस्वीर में दिवुलीना अपने पती का हाथ थामे दिखी तो किसी में शाहनवास अपनी वाइफ का ध्यान रखते हुए दिखे तो वहीं एक फोटो में देवलीना भटाचार जी पती शनवास शेख की और देखती नजर आई उनका ये अंदास fans को भी खुब पसंद आया कपल की ये तस्वीरे सोशल मीडिया पर खुब वाइरल हो रही है fans दोनों की तस्वीरों पर जम कर प्यार लोटा रहे है तो वहीं दूसरी तरफ देवलीना भटाचार जी और शनवास शेख को साथ में देखकर कुछ यूजर्स उन्हें ट्रॉल भी करते नजर आए एक यूजर ने लिखा अरे ऐसा क्या दिखा था देवलीना को इसमें तो वहीं एक दूसरे यूजर ने लिखा प्यार इतना अंधा होता है पता नहीं था बता दें कि ये पहला मौका नहीं है जब देवलीना भटाचार जी और शानवास शेख को लोगों ने ट्रॉल किया है जब से देवलीना ने मुस्लीन लड़के से शादी की है तब ही से लोग उन्हें ट्रॉल करने का एक भी मौकान नहीं छोड़ रहे हैं बीते दिनों जब देवलीना ने अपनी शादी की तस्वीरे शेयर की थी तब भी लोगों ने उन्हें जम कर खरी खोटी सुनाई थी किसी ने उनके पसंद को बेकार बताया था तो किसी ने उनके शादी को लब जिहाद बताया था बीते दिनों तो लोगों ने अक्ट्रिस को उनके बच्चे के बारे में ट्रॉल करना भी शुरू कर दिया था हाला कि देवोलीना ने उसका मूत और जवाब भी दिया था दरेसल एक ट्वीटर यूजर ने ट्वीट करते होगे देवोलीना से पूछा कि क्या वो अपने बच्चों को हिंदू या मुसलिम के रूप में पालेंगी जिसका जवाब देते होगे देवोलीना ने लिखा था कि मेरे बच्चे हिंदू होंगे या मुसलिम आप कौन और इतनी आपको बच्चों को लेकर चिंता हो रही है तो बहुत सारे अनाथ हाश्रम हैं जाईए अपनाईए और अपने हिसाब से धर्म या नाम तै कीजिए मेरा पती, मेरा बच्चा, मेरा धर, मेरे नियम आप कौन बता दें कि दिवुलीना भटाचार जी और शाहनवाज शेख ने परिवार और खास दोस्तों की मौजूदगी में कोर्ट मारिज की थी इस मौके पर आक्टर विशाल सिंग भी मौजूद थे। दिवुलीना भटाचार जी अपनी शादी के बाद से ही काफी चर्चा में बनी हुई है। आक्टरिस भले ही ट्रॉल हो रही हो लेकिन उन्होंने इस पर ध्यान ना देने का फैसला किया है। इसके साथ ही दिवुलीना लगातार शादी से जुड़ी अंदेखी फोटोज और वीडियोज फैन्स के साथ शेयर कर रही है।